Hello friends and welcome to Poonam's Kitchen आईए आज हम बना रहे हैं आम रस और पूरी इसके लिए मैंने यहाँ पे आम काट लिया है इसमें मैंने एक एलाइची डाली है इसमें कुछ बादाम आड़ कर दीजिए और फ्रेश क्रीम आड़ कर दीजिए इसमें आप स्वाद अनुसार चीनी आड़ कर दीजिए आईए हम इसे ब्लेंडर से ब्लेंड कर लेते हैं देखिए हमारा आमरस अच्छे से ब्लेंड हो चुका है इसे आप अब रेफ्रिजरेटर में कूल होने के लिए रख दीजिए जब तक हमारा आमरस ठंटा हो रहा है आईए हम अपनी पूडियों को फ्राइ कर लेते हैं ये हमारी गर्मा गर्म पूडियां तयार हो रही है देखिए हमारी पूडियां कितनी अच्छी तरीके से फूल रही है लीजिए हमारी आमरस और पूडियार है बच्चों को यह काफी पसंद आती है तो आप भी बच्चों को जरूर बना के खिलाईए